Hello students, welcome in Vishesh Classes. Differential equation की EXERCISE 9.3 मोस्ट इम्पोर्टेंट, और इस एक्सरसाइज के अंदर से एक क्वेश्चन आपका एग्जाम में भी आता है। इसके अंदर in each of exercise 1 to 5, 1 to 5 जो सम है इनमें हमें क्या करना है, फॉर्म करनी है एक डिफरेंशियल इक्वेशन, एक डिफरेंशियल इक्वेशन बनानी है। ठीक है, ये सिंपल इक्वेशंस है, ये डिफरेंशियल इक्वेशन नहीं है ना, इसमें कोई भी डिफरेंशिएशन नहीं है, वाई डैश नहीं आया, d y by d x नहीं आया, तो ये सिंपल इक्वेशंस हैं, इनसे हमें डिफरेंशियल इक्वेशन बनानी है। Representing the given family of curves by eliminating arbitrary constant a and b. और वो कैसे बनानी है, एलिमिनेट करना है कॉन्स्टेंट्स को, ए और बी जो भी कांस्टेंट आपको यहाँ नजर आ रहे हैं इनको हमें एलिमिनेट करना है। आप देखते हो जब भी, भी हम इसका डेरिवेटिव निकालते हैं तो भी कुछ कांस्टेंट हमारे एलिमिनेट हो जाएंगे। ठीक है, तो हम सबसे पहले कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर 1। क्वेश्चन नंबर 1 में x by a plus y by b equal to 1, इसमें हमें ये ए और बी कांस्टेंट एलिमिनेट करने हैं। तो हम सबसे पहले तो इसको क्या करेंगे, डिफ्रेंशिएट कर लेंगे, differentiate with respect to x। ठीक है, डिफ्रेंशिएट करेंगे तो x बाय ए है, इसका डिफ्रेंशिएशन क्या बन जाएगा, 1 by a। x by a का 1 बाय ए हो गया, y by b का 1 by b d y by d x, ठीक है, और 1 का डेरिवेटिव हो गया 0। अब क्या करते हैं हम, 1 बाय ए को इधर ले जाएंगे, ठीक है, d y by d x निकाल लेते हैं, b उधर चला जाएगा तो माइनस बी बाय ए हो जाएगा। अब क्या करते हैं, इसका एक डेरिवेटिव और निकाल लेते हैं, इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे विद रिस्पेक्ट टू एक्स, तब की बन जाएगा d square y d x square, और ये बन जाएगा जब, क्योंकि कांस्टेंट है, इसका डेरिवेटिव करेंगे 0 आ जाएगा। ठीक है, और ये बन जाएगी डिफरेंशियल इक्वेशन, डिफरेंशियल इक्वेशन बन गई है। और सेकेंडली इसमें कोई भी अब कांस्टेंट नहीं है। ठीक है, this is required differential equation. ठीक है, अब करेंगे हम क्वेश्चन नंबर 2। क्वेश्चन नंबर 2 में स्टेटमेंट है y square equal to a bracket b square minus x square bracket closed. अब इसके अंदर भी हम करेंगे सबसे पहले differentiate with respect to x. हमें इसका क्या बनाना है, डिफरेंशियल इक्वेशन बनानी है और एलिमिनेट करना है ए और बी को यहाँ से। ठीक है, तो सबसे पहले हम differentiate with respect to x, x करेंगे तो ये बन जाएगा टू वाई वाई डैश, ठीक है, equal to a b square का डेरिवेटिव हो जाएगा 0 माइनस, ये माइनस है और एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव हो जाएगा टू एक्स। इसको हम माइनस, क्योंकि जीरो तो यूज ही नहीं होता, zero minus two x minus two x हो जाएगा और ए से इसकी मल्टीप्लाई होगी माइनस टू ए एक्स आ जाएगा। वाई वाई डैश क्या बन जाएगा, माइनस टू ए एक्स है, ये जो टू है यहाँ डिवाइड कर देते हैं हम, टू से टू कैंसिल हो जाएगा और ये बन जाएगा माइनस ए एक्स। ठीक है, अब हमारा एक कांस्टेंट तो एलिमिनेट हो गया, बी तो एलिमिनेट हो गया पहली बार डिफ्रेंशिएट करने में। आपको एक बात याद रखनी है, जितने कांस्टेंट है हमें उतनी बार डिफ्रेंशिएट करना पड़ता है। ठीक है, अब इसमें दो कांस्टेंट हैं तो हम एक बार और करेंगे, तो again differentiate with respect to x. ठीक है, y y dash u into v form में है तो u as it is, v का derivative v dash plus v as it is u का डेरिवेटिव, ये रूल लगेगा। Y as it is, y dash का derivative y double dash plus y dash as it is और y का डेरिवेटिव बन जाएगा y डैश। ठीक है, और इसका बन जाएगा माइनस ए। आ, इसका हमने जब किया माइनस ए, लेकिन हमने ये देखा कि डिफ्रेंशिएट करने के बाद भी इसमें कांस्टेंट बचा है, इसमें कांस्टेंट अभी भी है। इसका हम क्या कर सकते हैं, इसको कैसे सोल्व कर सकते हैं? अगर हम इसको वन लें, इसको टू लें, अगर इन दोनों को आपस में डिवाइड कर दें हम, ठीक है, इस इक्वेशन को वन को टू से डिवाइड कर दें या टू को वन से डिवाइड कर दें, डिवाइड टू बाय वन, इससे क्या होगा, ए से ए कैंसिल हो जाएगा ना। तो ये चीज हमें खुद सोचनी पड़ती है क्वेश्चंस में। Y y double dash plus ये वाई डैश का स्क्वायर बन गया ना, ठीक है, और हम क्या कर रहे हैं, इसको डिवाइड कर रहे हैं, यानी वाई वाई डैश डिवाइड हो जाएगा और यहाँ पे क्या है, ए था। अब इससे अगर हम वन को डिवाइड करेंगे यानी वाई वाई डैश को डिवाइड करेंगे, यहाँ आ जाएगा माइनस ए एक्स, ठीक है ना, माइनस ए से माइनस ए कैंसिल, यानी कोई भी कांस्टेंट अब नहीं है, ए और बी दोनों एलिमिनेट हो गए हैं और यहाँ वन बाई एक्स बचा है। अब हम ये देखते हैं वाई वाई डैश ऊपर किसी से कैंसिल हो रहे हैं तो वाई भी कॉमन नहीं आ रहा, ठीक है, अगर अलग अलग भी लिखेंगे तो कोई बेनिफिट नहीं है। हम क्या करते हैं, एक्स को इधर मल्टीप्लाई कर देते हैं, इसको इधर कर लेते हैं, तो एक्स इधर मल्टीप्लाई होगा, x y y double dash यानी second derivative, y first derivative का स्क्वायर और वाई वाई डैश उधर चला जाएगा, ठीक है। और ये है this is required differential equation, this is required differential equation.
नंबर थ्री में भी हमें यही करना है, ए और बी को एलिमिनेट करके इसको डिफरेंशियल इक्वेशन बनाना है। तो सबसे पहले हम करेंगे differentiate with respect to x. अगर इसको differentiate with respect to x करेंगे तो ये बन जाएगा वाई डैश। आपको पता है कि e की पावर का कैसे करते हैं, e की अगर एन एक्स है तो इसका डेरिवेटिव हो जाता है e की एन एक्स और एन एक्स का डेरिवेटिव n हो जाता है, ठीक है। तो ऐसे ही होगा यहाँ पे भी ए ई थ्री एक्स और थ्री एक्स का जो डेरिवेटिव है वो थ्री इसके आगे हम लिख देंगे। ऐसे ही हम इसमें करेंगे, इसमें हम क्या करेंगे b e minus two x और माइनस टू इसका जो डेरिवेटिव आएगा इसके साथ लिख देंगे माइनस टू, ठीक है, माइनस टू है ये। अब इसके अंदर भी क्योंकि दो कांस्टेंट है तो दो बार डेरिवेटिव होगा ही होगा, तो again differentiating with respect to x ये बन जाएगा वाई डबल डैश, ये बन जाएगा थ्री, थ्री और आ जाएगा थ्री थ्री, थ्री को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे नाइन आ जाएगा, नाइन ए थ्री एक्स। ऐसे ही यहाँ माइनस टू है, आ, क्योंकि माइनस टू भी तो कांस्टेंट है, देखो माइनस टू भी तो कांस्टेंट है, ई माइनस टू एक्स का क्या होगा, माइनस टू और आ जाएगा मल्टीप्लाई में, तो ये बन जाएगा अगले स्टेप में nine a e three x minus two minus two plus four b e की पावर माइनस टू एक्स, ठीक है। अब हम इसको वन, इसको टू और इसको हम थ्री नाम दे देते हैं, ठीक है। अब हमें क्या करना है, इसके अंदर से हमने एलिमिनेट करना है, लेकिन ई के अंदर इस तरह से एलिमिनेट होते भी नहीं है, कुछ ऐसा कॉमन भी नहीं आ रहा। अब हमें सोचना पड़ेगा कि हम क्या करें, क्योंकि हमारे पास y double dash nine eight e की पावर थ्री एक्स आ रहा है और इसमें थ्री ए, थ्री ए की ई की थ्री एक्स है, तो हम क्या करें, अगर हम इस इक्वेशन को टू से मल्टीप्लाई कर दें, अगर हम सेकंड इक्वेशन को देखो टू से मल्टीप्लाई करते हैं तो यहाँ पर माइनस फोर बन जाएगा और इसमें ऐड कर देते हैं माइनस फोर है और इससे करेंगे तो जीरो हो सकता है। तो देखो कैसे करना है इसको, देखो ये इस इक्वेशन को पहले तो इसके नीचे रख लेते हैं। जैसे हम एलिमिनेटेड मेथड यूज करते थे, विलोपन विधि यूज करते थे, वही हमने मेथड यूज करना है, यानी इसको टू से, इसको टू से मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है, इस इक्वेशन को, और इसको ऐसे ही रखा y double dash nine a three x plus four b e minus two x, ये तो सेम ही है, और इसको टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो टू वाई डैश ये बन जाएगा सिक्स ए ई की थ्री एक्स, यहाँ पे मैंने ए नहीं लिखा, ई की थ्री एक्स है, ठीक है, minus four b e minus two x. अब इसको अगर आप सोल्व करोगे तो ये कैंसिल हो रहा है, ये बन जाएगा y double dash plus two y dash यहाँ से नाइन और सिक्स फिफ्टीन ए ई की पावर थ्री एक्स आ रहा है, ठीक है। ए ई थ्री एक्स की पावर इसका आ जाएगा फिफ्टीन, यहाँ डिवाइड कर देंगे तो ये वैल्यू आ जाएगी ए की ए ई थ्री एक्स, ठीक है। आ, ऐसे ही हम अगर इन दोनों ही इक्वेशन को सोल्व करके इसको थ्री से मल्टीप्लाई कर दें, अगर हम इसको थ्री से मल्टीप्लाई कर दें और इनको सब्ट्रैक्ट कर लें, देखो ये नाइन बन जाएगा, बाकी इस, इस ये थ्री बन जाएगा, ठीक है, और ये बन जाएगा सिक्स। तो ये जब हम सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये कैंसिल हो जाएगा और यहाँ से बी की बी ई की पावर माइनस टू एक्स की वैल्यू आ जाएगी। ए ई थ्री एक्स की वैल्यू हमारे पास पहले से ही है, अगर ये वैल्यू भी आ जाती है तो इन दोनों वैल्यूज को हम यहाँ पुट कर देंगे, इससे ए और बी एलिमिनेट हो जाएंगे, ठीक है। तो क्या करेंगे, इसके अंदर जो ये इक्वेशन है y double dash nine a e three x plus four b e minus two x और ये है y dash three a e three x minus two b e minus two x. अब हम क्या करते हैं, इस इक्वेशन को थ्री से मल्टीप्लाई कर देते हैं, ठीक है, इससे हमारी b e minus two x की वैल्यू आ जाएगी। अब देखो ये बन जाएगा y double dash nine a e three x plus four b e minus two x, इससे मल्टीप्लाई करेंगे three y dash nine a e three x minus six b e minus two x, ठीक है। अब क्या करते हैं हम इस क्वेश्चन के अंदर सब्ट्रैक्ट कर लेते हैं इनको, ये कैंसिल हो जाएगा, y double dash minus three y dash equal to ten b e minus two x आ गया है, और यहाँ से हम क्या करेंगे इसको टेन इधर जाके डिवाइड हो जाएगा, b e minus two x आ जाएगा, ठीक है। अब क्या करते हैं, जो हमें क्वेश्चन दिया हुआ है वाई फर्स्ट के अंदर हम ये वाली वैल्यूज पुट कर देंगे, ठीक है। कौन सी वैल्यू पुट करेंगे, जो हमने ये निकाल दी है b e minus two x की वैल्यू, ये जो वैल्यू है हम यहाँ पुट कर देंगे, ठीक है। ऐसे ही जो हमने पहले निकाली थी, हमने पहले निकाल दी थी ए ई थ्री एक्स की वैल्यू, वो इसमें पुट कर देंगे फर्स्ट इक्वेशन के अंदर, तो ए और बी एलिमिनेट हो जाएंगे, ठीक है। जो वन है वो है y equal to a e a e three x plus b e minus two x. इसके अंदर हम क्या पुट करेंगे, ये वाली value y equal to a की वैल्यू हमारी ये आ गई थी, ये भी हमने पुट कर देनी है इसमें, y double dash plus two y dash by fifteen, और b की value b e minus two x की वैल्यू आ गई y double dash minus three y dash by ten, ठीक है। अब क्या करते हैं, हमारा ए और बी तो जो है एलिमिनेट भी हो गया और ये डिफरेंशियल इक्वेशन भी बन गई है। इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं। फिफ्टीन और टेन का एलसीएम क्या आ जाएगा? थर्टी आ जाएगा। आ, तो फिफ्टीन टू ज़ा थर्टी होता है तो two y double dash plus two y dash आ जाएगा यहाँ पे। टेन थ्री ज़ा थर्टी होता है तो three y double dash minus three y dash आ जाएगा यहाँ पे। ठीक है ना? इसको अब सोल्व करोगे ये two y double dash two को टू से मल्टीप्लाई करेंगे four y dash three y double dash minus nine y dash by thirty आ जाएगा। वाई डबल डैश वालों को सोल्व करेंगे तो ये बन जाएंगे फाइव वाई डबल डैश और यहाँ से भी minus five y dash by में है थर्टी। फाइव ऊपर से कॉमन लेके जब कैंसिल करेंगे तो आ जाएगा सिक्स यहाँ पे। और ये सब कुछ किसके इक्वल चल रहा है? वाई के। तो ये सब कुछ आ गया है y equal to y double dash minus y dash by six और सिक्स इधर जाके मल्टीप्लाई होगा six y equal to y double dash minus y dash. तो ये होगी हमारी रिक्वायर्ड डिफरेंशियल इक्वेशन। ठीक है।